नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान पुलिस 2021 के लिए राजस्थान सामान्य ज्ञान के 45 प्रश्न, जो कि एग्जाम की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। यह वीडियो नंबर हमारा 19 है। इससे पहले के 18 वीडियो आपने नहीं देखे होंगे तो उनकी प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या हमारे यूट्यूब चैनल पर प्लेलिस्ट बनाई है राजस्थान पुलिस 2021, आप वहां जाकर उन वीडियो को पूर्ण देख सकते हो। तो अभी तक हमारे YouTube channel GK help with JRB को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं, आज का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो ये रहा। मित्रों, वीडियो लाइक करें और अपने मित्रों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, हड़बूजी के पुजारी किस जाति के होते हैं? तो मित्रों, हड़बूजी के पुजारी किस जाति के होते हैं? सांखला राजपूत होते हैं। ए ऑप्शन राइट है, सांखला राजपूत। मित्रों, हड़बूजी का मंदिर कहाँ स्थित है? तो याद रख सकते हो, बेंगटी गांव फलोदी जोधपुर में इनका मंदिर है। ये पंचपीरों में शामिल है। हड़बूजी क्या है? पंचपीरों में शामिल है। इनके पिताजी का नाम मेहाजी सांकलिया था। जन्म बुंदेल नागौर में हुआ था। कहाँ हुआ था? बुंदेल नागौर में। और बेंगटी गांव फलोदी जोधपुर में इनका प्रमुख मंदिर या पूजा स्थल है। मित्रों, यहाँ गाड़ी की पूजा की जाती है। किसकी पूजा की जाती है? गाड़ी की। और बलीनाथ जी थे इनके गुरु और रामदेव जी के मौसेरे भाई थे। तो याद रख सकते हो, ए ऑप्शन राइट है। चलते हैं सेकंड क्वेश्चन, मेहाजी मांगलिया का मंदिर कहाँ पर बना हुआ है? तो मित्रों, मेहाजी मांगलिया का मंदिर कहाँ बना हुआ है? बांपणी गांव फलोदी जोधपुर में। बांपणी गांव फलोदी जोधपुर में। यह भी पंचपीरों में शामिल थे मेहाजी। और भाद्र कृष्ण अष्टमी को इनका मेला लगता है। बांपणी गांव फलोदी जोधपुर में इनका मंदिर है। और कृष्ण भाद्र कृष्ण अष्टमी को यहाँ मेला लगता है। इसका बी ऑप्शन राइट है। चलते हैं, और इनके वाहन का नाम किरण काबरा है। क्वेश्चन नंबर 3, सीसे जस्ता के अयस्क को किस नाम से जानते हैं? मित्रों, सीसा जस्ते के अयस्क को हम किस नाम से जानते हैं? गैलेना। मित्रों, गैलेना सीसा जस्ता का अयस्क है। मित्रों, सीसा जस्ता व चांदी तीन मिश्रित रूप से धातु निकाली जाती है। कौन सी कौन सी? सीसा जस्ता व चांदी। और जावर उदयपुर में मित्रों सबसे बड़ी खान है सीसे जस्ते की, याद रख सकते हो। राजस्थान का भारत में प्रथम स्थान है सीसा जस्ता उत्पादन में। किसके? सीसा जस्ता उत्पादन में। और गलेना इसका अयस्क है। मित्रों, हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड देबारी उदयपुर में स्थित है। इसका प्रमुख खनन क्षेत्र है हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड के द्वारा देबारी उदयपुर में, वर्तमान में इसे बंद कर दिया गया। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की ओर। महाराणा उदय सिंह का राज्याभिषेक कहाँ पर हुआ? तो मित्रों, महाराणा उदय सिंह का राज्याभिषेक होता है कुंभलगढ़ दुर्ग में। किस दुर्ग में? कुंभलगढ़ दुर्ग में। इसका अभी डी ऑप्शन राइट है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की ओर। मामादेव एवं जाली बाबा कुंड किस दुर्ग में स्थित है? तो मित्रों मामादेव एवं जाली बाबा कुंड किस जिले में स्थित है? कुंभलगढ़ दुर्ग में। इसका डी ऑप्शन राइट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मीठे शाह तथा इमादुद्दीन चिश्ती की दरगाह गागरोन दुर्ग में स्थित है, इसका निर्माण किसने करवाया? तो मित्रों पहले तो आपको पता होना चाहिए कि मीठे शाह और इमादुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ स्थित है? गागरोन दुर्ग में। यही क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और निर्माण किसने करवाया था? तो अब इस क्वेश्चन में पूछा गया निर्माण, तो निर्माण करवाया था औरंगजेब ने। किसने? औरंगजेब ने। इसका भी डी ऑप्शन राइट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। शीशे जस्ते की एशिया की सबसे बड़ी खान कहाँ स्थित है जो वर्तमान में बंद है? तो मित्रों सीसा जस्ता व चांदी तीनों मिश्रित रूप से धातु निकलती हैं, तो इनकी सबसे बड़ी खान कहाँ स्थित है? देबारी उदयपुर में। मित्रों देबारी उदयपुर में। यहाँ हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड के द्वारा खनन क्षेत्र कार्य किया जाता था जो कि वर्तमान में बंद है। क्या है? बंद है। तो इसका ए ऑप्शन राइट है मित्रों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज का क्वेश्चन नंबर आठ, निम्नलिखित में से कौन सी बकरी की नस्ल है? तो मित्रों बकरी की नस्ल बताना है आपको। तो मारवाड़ी क्या है? बकरी की नस्ल है। मारवाड़ी किसकी नस्ल है? बकरी की। इसका बी ऑप्शन राइट है। बाकी तीन नस्लों के बारे में और बात कर लेते हैं। गिर व मालवी है ना, ये गाय की नस्लें हैं, और पुगल एक भेड़ की नस्ल है। और मारवाड़ी किसकी नस्ल है? बकरी की। और इस क्वेश्चन में पूछा गया बकरी की नस्ल, तो मारवाड़ी। इसका भी बी ऑप्शन राइट है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की ओर। आज का क्वेश्चन नंबर नौ, तीस वर्ष से अधिक समय अवधि की औसत वायुमंडलीय दशाओं को कहते हैं। तो मित्रों तीस वर्ष से अधिक जो औसतीय औसत वायुमंडलीय दशाएं होती है उन्हें कहते हैं मित्रों जलवायु। ठीक है, जलवायु। इसका बी ऑप्शन राइट है। आज का क्वेश्चन नंबर दस ये रहा। राजस्थान के कौन से जिले में 2015-16 में मक्का की सर्वाधिक उत्पादन किलोग्राम प्रति हेक्टेयर रही? तो मित्रों 2015-16 में मक्का के सर्वाधिक उत्पादन जो कि किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है वो रही थी मित्रों बूंदी जिले की। किस जिले की? बूंदी जिले की। क्वेश्चन नंबर दस का बी ऑप्शन राइट है। इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करें और अपने मित्रों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें। आपसे निवेदन है कि चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। ओजोन दिवस मनाया जाता है मित्रों, ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? सोलह सितंबर को ओजोन दिवस मनाया जाता है। सोलह सितंबर को ओजोन दिवस मनाया जाता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा शहर शुगर मिल से होने वाले प्रदूषण से ग्रसित है? तो मित्रों शुगर मिल से होने वाले प्रदूषण से ग्रसित है तो गंगानगर जिला हमारा शुगर मिल से होने वाले प्रदूषण के कारण ग्रसित है। इसका भी बी ऑप्शन राइट है। यह क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। वर्तमान में राजस्थान में सीसे जस्ते की सबसे बड़ी खान है। तो मित्रों वर्तमान में पूछा गया, पहले तो देबारी उदयपुर थी, वर्तमान में पूछा है तो जावर उदयपुर। क्या है मित्रों? जावर उदयपुर। तो इसका ऑप्शन बी राइट है, जावर उदयपुर, याद रख सकते हो। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा वन्यजीव अभयारण्य धौलपुर में स्थित है? तो मित्रों धौलपुर में कौन सा वन्यजीव अभयारण्य स्थित है? केसरबाग। केसरबाग याद रख सकते हो, यह धौलपुर में स्थित है। इसका बी ऑप्शन राइट है क्वेश्चन का। बात करते हैं तो सरिस्का अलवर में स्थित है, सज्जनगढ़ मित्रों उदयपुर में स्थित है और दर्रा कोटा व झालावाड़ के मध्य स्थित है। तो इसका बी ऑप्शन राइट है, दर्रा कोटा में स्थित है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वन रिपोर्ट 2017 के अनुसार राजस्थान के कौन से जिले में द्वितीय स्वार्थिक वन क्षेत्र पाया जाता है? तो मित्रों वन रिपोर्ट 2017 के अनुसार द्वितीय स्वार्थिक वन पाया जाता है। मित्रों प्रथम स्थान पर तो उदयपुर है, प्रथम स्थान पर तो उदयपुर है। इस क्वेश्चन में द्वितीय पूछा गया, तो जल्दी से जल्दी इसका जवाब दें। तो द्वितीय स्थान पर स्वार्थिक वन पाया जाता है मित्रों अलवर में, और सबसे कम पाया जाता है मित्रों चूरू में। कहाँ? चूरू में। तो इसका बी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर सोलह, राजस्थान की मोठा पादप प्रजाति किस वसा किस वास का वर्ग है? तो मित्रों मोठा पादप किस वास का वर्ग है? जलवास। जलवास मोठा पादप एक जलवास है, तो याद रख सकते हो, बी ऑप्शन राइट है। ये थे मित्रों सोलह क्वेश्चन। अब चलते हैं सत्रह नंबर क्वेश्चन की ओर। हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड नामक कारखाना कहाँ स्थित है? तो मित्रों हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड नामक कारखाना स्थित है देबारी उदयपुर में। याद रख सकते हो, वर्तमान में यह बंद है। देबारी उदयपुर में हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड नामक कारखाना स्थापित किया गया है, जो कि वर्तमान समय में बंद है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर। अठारह नंबर क्वेश्चन, एशिया का सबसे बड़ा कारखाना सुपर जिंक स्मेल्टर स्थित कहाँ स्थित है? तो मित्रों एशिया का सबसे बड़ा जो कारखाना है वो है सुपर जिंक स्मेल्टर, तो यह स्थित है मित्रों चंदेरिया चित्तौड़गढ़ में। कहाँ स्थित है? चंदेरिया चित्तौड़गढ़ में। ए ऑप्शन राइट है। आज का क्वेश्चन नंबर उन्नीस, केसरबाग वन्यजीव अभयारण्य राजस्थान के निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो मित्रों केसरबाग वन्यजीव अभयारण्य स्थित है धौलपुर में। इसका बी ऑप्शन राइट है, धौलपुर में केसरबाग वन्य जीव अभयारण्य स्थित है। क्वेश्चन नंबर बीस, निम्नलिखित में से कौन सा मृदा के द्वितीय पोषक तत्वों का उदाहरण नहीं है? तो मित्रों मृदा के द्वितीय पोषक तत्व पूछे गए, तो मित्रों पोटास नहीं है, क्या नहीं है? पोटास। बाकी सभी है मित्रों, बोरॉन है, मैग्नीज है और कॉपर, ये द्वितीय पोषक तत्व है, पोटास नहीं है इसका ऑप्शन। तो बिल्कुल राइट ऑप्शन बी, पोटास नहीं है। आज का क्वेश्चन नंबर इक्कीस आपकी स्क्रीन पर यह रहा। राजस्थान के चूरू जिले में कोपेन वर्गीकरण के अनुसार किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? तो मित्रों कोपेन वर्गीकरण के अनुसार किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू जलवायु चूरू जिले में पाई जाती है। तो बी ऑप्शन राइट है, चूरू जिले में बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू जलवायु पाई जाती है। आज का बाईस नंबर क्वेश्चन, खनिजों का अजायब घर किसे कहा जाता है? तो मित्रों खनिजों का अजायब घर किसे कहा जाता है? राजस्थान, राजस्थान को मित्रों खनिजों का अजायब घर कहा जाता है। मित्रों राजस्थान का भारत में द्वितीय स्थान है खनिज भंडार की दृष्टि से, याद रख सकते हो। प्रथम स्थान पर झारखंड है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस, थार्नवेट के वर्गीकरण के अनुसार निम्न में से कौन सी उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय जलवायु को दर्शाता है? तो मित्रों उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय जलवायु को दर्शाता है E A dash D, E A dash D. तो ए ऑप्शन राइट है इसका, ई ए डैश डी। यह राजस्थानी की मरुस्थलीय उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय जलवायु को दर्शाता है, उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय जलवायु को दर्शाता है। तो आज का चौबीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में काली सिंध व चंबल मिलती है? तो मित्रों काली सिंध चंबल से मिलती है, तो किस जिले में मिलती है? तो कोटा जिले में काली सिंध नदी चंबल में अपना जल गिरा देती है, तो याद रख सकते हो। आज का क्वेश्चन नंबर पच्चीस, राजस्थान की निम्नलिखित में से कौन सी नदी यमुना से मिल जाती है? तो कौन सी नदी यमुना से मिलती है? बाणगंगा नदी। अर्जुन की गंगा भी इसे कहते हैं मित्रों, बाणगंगा नदी को। ये किससे मिल सहायक नदी है? यमुना की सहायक नदी है मित्रों। अजान बांध इसी नदी के किनारे स्थित है। कौन सा मित्रों बांध? अजान। याद रख सकते हो किस नदी के किनारे स्थित है अजान बांध? भरतपुर में स्थित है मित्रों ये अजान बांध, और बाणगंगा नदी के किनारे स्थित है। और बाणगंगा नदी का उद्गम होता है बैराठ की पहाड़ियों से। कहाँ से होता है? बैराठ की पहाड़ियों से।
तो ये बाणगंगा से कुछ मुख्य फैक्ट थे जो कि क्वेश्चनों में पूछे जा सकते हैं और पेपरों में भी। मारवाड़ कौन सा मित्रों, मारवाड़ का कौन सा राजा नाथ संप्रदाय का अनुयायी था? अनुयायी था तो नाथ संप्रदाय का मानसीय, मानसीय नाथ संप्रदाय का अनुयायी था। याद रख सकते हो, ए ऑप्शन राइट है। आज का सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, बिथोड़ा का युद्ध कब लड़ा गया? मित्रों बिथोड़ा का युद्ध कब लड़ा गया? आठ सितंबर अठारह सौ सत्तावन को कौन सा युद्ध लड़ा जाता है? बिथोड़ा का युद्ध लड़ा जाता है। इसका ए ऑप्शन राइट है। मित्रों कुशाल सिंह चंपावत वर्सेस कुशाल सिंह चंपावत व तख्ती सिंह के सेनापति उनाड़ सिंह व हितकोट के मध्य युद्ध लड़ा जाता है। इसमें उनाड़ सिंह व हितकोट मारे जाते हैं और कुशाल सिंह चंपावत इस युद्ध को जीत लेता है। याद रख सकते हो, अठारह सौ सत्तावन, आठ सितंबर अठारह सौ सत्तावन को बिथोड़ा का युद्ध हुआ था। आज का अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, अंग्रेज सरकार ने जोधपुर राज्य के साथ नमक संधि कब की? तो नमक संधि कब की थी? अठारह सौ सत्तर ईस्वी में अंग्रेज राज्य ने जोधपुर राज्य के साथ नमक संधि की थी अंग्रेज सरकार ने, याद रख सकते हो अठारह सौ अस्सी ईस्वी में। आज का मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन मित्रों, बहुत बार परीक्षाओं में पूछा गया है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस राजा के समय मारवाड़ आए थे? मित्रों ये क्वेश्चन बहुत बार परीक्षाओं में पूछा गया था। मित्रों स्वामी दयानंद सरस्वती जसवंत सिंह द्वितीय के शासनकाल में मारवाड़ आए थे। इसका सी ऑप्शन राइट, जसवंत सिंह द्वितीय के। आज का क्वेश्चन नंबर तीस, बीजा व माला राजस्थान की किस जनजाति की शाखाएं हैं? बीजा व माला। तो मित्रों सांसी जनजाति की ये उपशाखाएं हैं, याद रख सकते हो, शाखाएं हैं ये मित्रों सांसी जाति की, तो बीजा व माला। आज का क्वेश्चन नंबर इकतीस, निम्नलिखित में से कौन सी झील जग मंदिर व जगनिवास के लिए प्रसिद्ध है? तो मित्रों जग मंदिर व जगनिवास के लिए प्रसिद्ध है पिछोला झील। मित्रों इसमें एक नटनी का चबूतरा भी स्थित है, पिछोला झील में स्थित है नटनी का चबूतरा। मित्रों जग मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? जगत सिंह फर्स्ट ने इसे पूरा करवाया था। मित्रों जग मंदिर का निर्माण जगत सिंह फर्स्ट ने पूरा करवाया था सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में, याद रख सकते हो सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में जगत सिंह फर्स्ट ने जग मंदिर का निर्माण पूर्ण करवाया था। और बात करते हैं जगनिवास की, तो मित्रों जगनिवास का सत्रह सौ छियालीस ईस्वी में निर्माण पूर्ण करवाया था। मित्रों किन्होंने? जगत सिंह सेकंड ने, याद रख सकते हो इसका निर्माण फर्स्ट ने करवाया था। मंदिर का निर्माण फर्स्ट और निवास सेकंड, या ऐसे याद रख सकते हो मंदिर पहले बना निवास बाद में बना। मंदिर का निर्माण फर्स्ट ने करवाया और सेकंड का निर्माण करवाया था मित्रों, सेकंड ने निर्माण करवाया था निवास का। तो याद रख सकते हो जग जगत सिंह फर्स्ट ने सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में जग मंदिर का निर्माण करवाया था और जग निवास का मित्रों सत्रह सौ छियालीस ईस्वी में जगत सिंह सेकंड ने निर्माण करवाया था। यह था मित्रों मुख्य फैक्ट। आज का बत्तीस नंबर क्वेश्चन, यशवंत यशोभूषण ग्रंथ की रचना किसने की? मित्रों यशवंत यशोभूषण ग्रंथ की रचना किसने की थी? मुरारीदान बारट ने। किनके द्वारा की जाती है? मुरारीदान बारट के द्वारा यशवंत यशोभूषण ग्रंथ की रचना की गई। ए ऑप्शन राइट है। आज का क्वेश्चन नंबर तैतीस, जसवंत थड़ा किसने बनवाया था? मित्रों ये जसवंत थड़ा है जिसका निर्माण किसने करवाया था? तो मित्रों इसका निर्माण करवाया था सरदार सिंह ने। याद रख सकते हो, सरदार सिंह ने जसवंत थड़ा का निर्माण करवाया था। इसे राजस्थान का ताजमहल कहते हैं। किसे कहते हैं? राजस्थान का ताजमहल जसवंत थड़ा को, और इसका निर्माण करवाया था सरदार सिंह ने। सरदार सिंह ने। आज का क्वेश्चन नंबर चौंतीस, पोलो का घर किसे कहते हैं? तो मित्रों पोलो का घर किसे कहते हैं? जोधपुर राज्य को। जोधपुर को पोलो का घर कहते हैं। सी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, मारवाड़ के किस राजा ने पाकिस्तान में मिलने की इच्छा जाहिर की थी? तो इच्छा जाहिर की थी मारवाड़ के शासक थे जो हनुवंत सिंह ने। हनुवंत सिंह ने किस राज्य में मिलने की इच्छा जाहिर की थी? पाकिस्तान में। तो याद रख सकते हो। आज का क्वेश्चन नंबर छत्तीस आपकी स्क्रीन पर यह रहा, पुरुषों द्वारा पहने जाने वाला आभूषण निम्न में से कौन सा है? तो मित्रों पुरुषों द्वारा पहने जाने वाला आभूषण है मुर्किया। मुर्किया आभूषण जो कि पुरुष पहनते हैं, पुरुष प्रधान आभूषण है ये। तो याद रख सकते हो, बी ऑप्शन राइट है। चलते हैं आज का क्वेश्चन नंबर सैंतीस आपकी स्क्रीन पर, चूंप नामक आभूषण का संबंध है। तो ये चूंप है, ये आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो मित्रों दांत का आभूषण है। चूंप रखन दोनों ही दांत के आभूषण है। चूंप व रखन, चूंप रखन ये मित्रों दांत के आभूषण है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस, गमेती निम्नलिखित में से किस जनजाति के लोगों का नेता होता है? तो मित्रों ये गमेती है, ये किस जनजाति के लोगों का नेता या मुख्य होता है? तो भील जनजाति का। ए ऑप्शन राइट है। भील जनजाति का नेता गमेती कहलाता है। ए ऑप्शन राइट है। आज का उनचालीस नंबर क्वेश्चन, मारवाड़ में सामंत प्रथा की शुरुआत सर्वप्रथम किसके द्वारा की गई? तो मित्रों मारवाड़ में सर्वप्रथम सामंत प्रथा की शुरुआत कौन करते हैं? तो राव चुंडा। इसका बी ऑप्शन राइट है। राव चुंडा के द्वारा मारवाड़ में सामंत प्रथा की शुरुआत की जाती है। आज का चालीस नंबर क्वेश्चन, राव चुंडा की पुत्री हंसाबाई का विवाह मेवाड़ के किस राणा से हुआ था? मित्रों मेवाड़ के किस राणा से होता है हंसाबाई का विवाह?
जिससे मोकल नामक पुत्र पैदा होता है, जो कि मेवाड़ का उत्तराधिकारी या राजा बनता है। तो मित्रों राणा लाखा, लाखा की पत्नी थी हंसाबाई और इनका पुत्र था मोकल, याद रख सकते हो। तो आज का इकतालीस नंबर क्वेश्चन, केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो मित्रों केंद्रीय मरु अनुसंधान क्षेत्र संस्थान स्थित है जोधपुर में। कहाँ स्थित है? जोधपुर में। केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान जोधपुर में स्थित है। इसका भी डी ऑप्शन राइट है। आज का बयालीस नंबर क्वेश्चन, राजस्थान कबीर यात्रा का संबंध निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से है? तो राजस्थान कबीर यात्रा का संबंध है गायन क्षेत्र से। गायन क्षेत्र से किसका संबंध है? राजस्थान कबीर यात्रा का। तो ए ऑप्शन राइट है। आज का फोर्टी थ्री तिरालीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से असंगत युग्म को छांटिए। तो मित्रों असंगत युग्म को छांटना है तो वो छांटे। ग्रीष्म महोत्सव माउंट आबू में मनाया जाता है, बिल्कुल राइट है। चंद्रभागा मेला झालावाड़ में भरता है मित्रों। हाथी महोत्सव जोधपुर में आयोजित होता है। ऊंट महोत्सव, ऊंट महोत्सव जैसलमेर में नहीं लगता है, बीकानेर जिले में लगता है। कहाँ लगता है? बीकानेर में। याद रख सकते हो, बीकानेर जिले में ऊंट महोत्सव बनाया जाता है। तो याद रखिए, ग्रीष्म महोत्सव माउंट आबू सिरोही, चंद्रभागा मेला झालावाड़, हाथी महोत्सव जयपुर और ऊंट महोत्सव बीकानेर। तो इसका डी ऑप्शन राइट था। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस की ओर। आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के लांगुरिया गीतों का संबंध है। तो मित्रों लांगुरिया गीतों का संबंध है केला देवी। केला देवी मित्रों, केला देवी से लांगुरिया गीतों का संबंध है। यह मित्रों करौली के प्रसिद्ध गीत हैं और इन्हें केला देवी का मंदिर करौली में स्थित है। इसका डी ऑप्शन राइट है। आज का अंतिम व लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, राजस्थान के कितने जिलों राज्य व देश के साथ सीमा नहीं बनाते? तो मित्रों कितने जिले हैं जो राज्य व देश के साथ सीमा नहीं बनाते? किसी भी राज्य के साथ भी सीमा नहीं बनाते हैं और किसी भी देश के साथ सीमा नहीं बनाते हैं। तो इनकी संख्या कितनी है? आठ मित्रों, आठ ऐसे जिले हैं जो ना किसी देश और ना किसी राज्य के साथ सीमा बनाते हैं। तो इसका बी ऑप्शन राइट है। मित्रों इनमें से आपके कुल पैंतालीस क्वेश्चन पूछे गए, इनमें से आपके कुल कितने राइट हुए उनका जवाब वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना। मित्रों इस वीडियो को लाइक करना, अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि उनको भी इस वीडियो से फ़ायदा मिल सके। तो जो लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था वो आपकी स्क्रीन पर यह रहा, एकलिंग माहात्म्य किस भाषा में लिखा गया है? तो मित्रों एकलिंग माहात्म्य लिखा गया है संस्कृत भाषा में। मित्रों इस प्रश्न का जवाब आप सभी ने राइट दिया। मैं आपसे पुनः से निवेदन करता हूं, जो क्वेश्चन ऑफ द डे पूछा जाता है उसका जवाब वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे। उसके बारे में कम से कम चार या पांच फैक्ट जरूर साथ लिखा करें ताकि आपको जो लिख देते हो वो याद रहता है, लिखा हुआ कभी भूला नहीं जा सकता, मेरा मानना है। आज का क्वेश्चन नंबर अंतिम मित्रों क्वेश्चन ऑफ द डे है, बाला किला राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो मित्रों बाला किला किस जिले में स्थित है उसका जवाब आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देने। तो ऑप्शन आपके ये रहे जयपुर, अलवर, अजमेर, जोधपुर। जो राइट है उसका जवाब वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे। इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने मित्रों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनको भी इस वीडियो से फ़ायदा मिल सके। और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में स्थित बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी हमारा नेक्स्ट वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको सर्वप्रथम मिल जाए। तो कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।